आज हम लोग बात करेंगे होस्टिंगर के डीटेल रिव्यू के बारे में हाई गाइज मेरा नाम है कृपेश आडवानी यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं आज हम लोग बात करने वाले हैं होस्टिंगर के बारे में होस्टिंगर एक ऐसी वेब वोस्टिंग सर्वेस है जिसका मैं कापी टाइन से यूज कर रहा हूं अरावं 2019 से सबसे पहले मैंने 2019 मी किया था फिर 2020 भी किया अब मैं इसका review 2021 में करने जा रहा हूँ जितना detailed review मैं दूँगा वो शायद सी आपको पूरे YouTube पे कहीं और देखने को मिलेगा क्योंकि मैं इसको तीन साल से use कर रहा हूँ तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखेगा A to Z मैंन के बारे में इस वीडियो में मैंने आपको बता है तो बिना किसी डिले के शुरुआत करते हैं अगर मैं इस company के बारे में बात करों तो यह established हुई थी सबसे पहले 2004 में इन्होंने 2011 में अपने आपको brand किया था hostinger के नाम से और तब से लेकि यह लोग हमेशा नही नही फीट स नहीं है यह एच पैनल में इन्होंने काफी इंप्रूमेंट करें पिछले कुछ सालों में काफी सारे सी पैनल वाले फीचर आपको यह पर देखने को मिल जाएंगे और काफी easy to use भी है यह वाला है अगर आपको PHP एडिट करना हो तो फिर आप लोग सी पैनल के तरफ जाए तो फिर यह पैनल इंका काफी अच्छा है अगर मैं टेस्ट के बात करूं कॉन पराइ में काव जो स्टीं में कि रहें तो मैं ऩय पर मैं बिच्न वे उस्टिंगेस ले एक सार्ट अप्र वाला सर्boro और इनका अप्लाए है वाल आ। चॉनल में एक स्टार्टक वाला प्लान तीनों पर यहां पर मैंने ओशन डवलूपी थीम का यूज किया है, जिम टेंपलेट है, और कैशे के लिए लाइट स्पीड कैशे प्लगिन का यूज किया है, जो बाई डिफॉर्ट सेटिंग्स पर है, यहां पर मैंने कोई चेंज नहीं करें हैं, सिंगापूर, मुंबई, सिड्नी, यहां पर कम हैं, अगर मैं यूएस वाले सर्वर्स की बात करों तो यूएस में उसका टाइम कम है, और एशिया में आते आते उसका टाइम यहां पर थोड़ा बढ़ जाता है, सर्वर रिस्पॉंस टाइम इसका अच्छा है, इसमें कोई प 7.78 ms कि यहां पर मुझे स्पीड मिल रही है, सेम वेबसाइट के उपर और जब मैंने क्लाउड होसिंग के उपर ट्राइ किया, तो सिंगापूर में आपर स्पीड इसकी कम हो गई है, एक सेकंड की, तो यहां पर मुझे स्पीड इसकी काफी अच्छी देखने को मिली है, इसको पिछले 6 महीने से जादा है, यहां पर टेस्ट कर रहा हूं, मैं यां पर बेटर अपटाइम का यूज कर रहा है, हर तीस सेकंड में यां पर इसका अप्टाइम चेक किया जाता है, तो अगर मैं सिंगापूर शेयर दुस्टिं के बाद करूं, तो यह पिछले एक मही में कभी भी डाउन नहीं गई है अगर यहां पर हम लोग नीचे आते हैं तो पिछले तू थर्टी फो डेस्टे में आपर इसका अप्टाइम चेक कर रहा हूं तो तोल अवेलिबिलिटी जो मुझे मिली है वह नाइटी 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 नाइट परसेंट और टोल यहां प देरे देरे लोग इंप्रूब हो रहे हैं ओर रॉल मुझे यहां पर 99.87 का मिला है इससे जादा ही है क्योंकि यहां पर मेरे मेरी भी कुछ गलती थी अब अगर यही परी में यूएस की बात करो यूएस सर्वर की तो इसका जो अप्टाइम में वह काफी अच्छा है और इ यूएस वाले सर्वर से उनका अप्टाइम काफी अच्छा है जो सिंगापूर वाले सर्वर से उसमें थोड़ा इंप्रूव्मेंट यहां पर किया जा सकता है और जो भी अप्टाइम रहेंगे वह मैं अपने डिटेल आर्टिकल में इसको हमेशा अपडेट करता रहूंग तो जैसी वार्टिकल पब्लिश होगा उसका नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसको आप लोग चेक आउट कर सकते हैं लेटेस्ट अप्टाइम डेटा के लिए लोड टेस्ट की बात करूं तो यहां पर मैंने 50 वर्चल यूजर भेजे देखने के ल मिल रही है कुछ यहां पर ज्यादा इश्यूज नहीं है यह पर इसके यूजर की बात करूं तो वहां पर तो और भी अच्छे हमें परफॉमेंस देखने को मिल रही है अराउंड 10,500 840 रिक्वेस करी गई है और रिस्पॉंस टाइम यहां पर थोड़ा सा हाइक हुआ है ल इसा नहीं है कि तीन सेकेंड तक चला गया है दो सेकेंड तक चला गया अंडर 200 सेकेंड यह तो आवरेस रिस्पॉंस टाइम भी इसका काफी अच्छा है और यहां पर भी एस्टीपी फेलियर नहीं हो रहे है तो लोड हैं इसकी अच्छी है यूएस वाले सर्वर्स की यहा इसके उपर में डीटेल्ड वीडियो बना चुका हूं आप क्वाई बटन के ऊपर मिल जाएगा और मैंने अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी इसके बार में बात करें मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा सर्वर लोकेशन की बात करो तो यहां पर आपको यूरोप में सर्वर मिल जाएंगे यूएस में मिल जाएंगे और एशिया सिंगापूर में भी मिल जाएंगे फ्री डोमीन की बात करों तो वह इनके आपको सिंगल वाले प्लान में नहीं मिलेगा प्रीमियम और बिजनस प्लान पर मिल जाएगा वैसे WordPress वाली जो hosting है, इनके single WordPress वाले hosting में free domain आपको नहीं मिलेगा और उसके ओपर के जो भी packages है उन सब पर आपको एक साल के लिए dot com वाला domain फ्री में मिल जाएगा अब अगर यहां पर मैं preview URL की बात करूँ तो preview URL मतलब अगर आपकी website पर domain name अभी नहीं आया है आपको test करना है उसके लिए आपको यहां पर preview URL की requirement रहेगी तो वो सिर्फ इनके main domain पर ही आपको मिलेगा जो आप लोग पहली बार register करोगे जो आपको main domain रहेगा उसके आपको preview URL मिलेगा जो की 120 अवस्तक यहां पर रहेगा अब अगर किसी और domains के लिए चीए तो उसकी भी ट्रिक्स है जो की मेरे अपने training प्रोग्राम में डिसकस करी है security की बात करों तो यहां पर hostinger ने recently path stack से collaborate किया था जिसके थुरू अगर आप लोग यहां पर wordpress यूज करते हो किसी plugin में कुछ vulnerabilities रहती है उसक्या notification आपको आज आएगा backup and restoration की बात करों तो काफी easy कर दिया है यहां पर आप लोग one click में backup भी ले सकते हो उसको restore भी कर सकते हो जो कि last year तक नहीं था अभी improvement कर दिया गया इसके ऊपर ease of use की बात करने तो है काफी easy है use करना h-panel आ गया है beginners click काफी easy है इस पर definitely काम किया जा रहा है पिछले कुछ सालों में ताकि इसको एक beginner friendly hosting बनाया जा सके support की बात करने तो है यहां पर आपको chat support देखने को मिलता है लेकिन एकदम instant reply नहीं मिलेगा ad present जो यहां पर waiting time है वो around 20-60 minute का है जैसी आपको वहां से reply आएगा आपके पास email आ जाएगा उसके बाद वहां से आप लोग chat initiate कर सकते हो और उसके बाद के जितने भी आपकी queries रहेंगी उसके reply आपको जल्दी आना शुरू हो जाएंगे उस particular case के लिए अब यहां पर एक priority support नामक भी चीज़ है जिसके लिए एक extra fees पे करनी पड़ती है और इनके हिसाब से देन आपको यहां पर fast support मिलेगा मैंने इसको यहां पर purchase करके try किया लेकिन personally मेरे experience में इतना अच्छा नहीं था फिर भी मुझे reply आने में थोड़ा time लग रहा था I was like कि अगर मैं यहां पर extra payment दे रहा हूं तो मुझे पांच मिनिट के अंदर यहां पर reply आना चाहिए उसलिए तो मैं आपको यहां पर extra premium दे रहा हूं but मेरे case में ऐसा हुआ नहीं इनोट काउंट की बात करो तो दो लाग से लेके 6 लाग तक कि यहां पर आपको इनोट काउंट देखने को मिलती है जो की काफी अच्छी है एक shared hosting के हिसाब से इससे पहले यहां पर मैं प्राइजिंग की बात करूँ मैं एक disclaimer देना चाहूंगा कि hosting करने इस वीडियो को यहा पर आपको इसके 3 प्लांस देखने को मिल जाएंगे 79 उपी से स्टार्ट होता है और 279 तक इसके shared hosting के plans जाते हैं यह प्राइजिस तब मिलेंगे अगर आप आप चार साल के ले लोगे अगर आप लोग कम साल के आपर इन्वेस्ट करोगे तो discount यहां पर थोड़ा कम होते जा बाकि अगर wordpress वगरे चाहिए तो business ले लो यह ज्यादा बेटर है यहां फिर wordpress पर आके wordpress starter यह ले लो यह भी काफी अच्छा प्लान है discount coupon code की बात करो तो आपको मेरे नीचे दिये गए लिंक पर जाना है go.kripashadvani.com slash hostinger उसके बाद आपको मेरा discount coupon code क्रिपेश एंटर कर देना है और आपको यहां पर extra discount मिल जाएगा जो भी best discount इंडिया में चल रहा है वो उस code के तुरू यहां पर आपको मिल जाएगा तो यहा बास debit card नहीं है international debit credit card नहीं है वो लोग यहां पर UPI का फाइदा उठा सकते है refund policy की बात करो तो यहां पर आप तीस दिन में refund क्लेम कर सकते हो कुछ terms and conditions है माइनर सी जो मैंने अपने training program में layman terms में आपको explain कर दी है अब मेरा training program है क्या यह उन लोगों के लिए जिन्होंने hostinger मे advance function तो यह सारी चीज़े आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी सारे video tutorial से thinkific पर uploaded है और मैं एक बार recommend करूँगा कि यहां पर मैंने free preview करके रखें कि कौन सा best plan है कैसे purchase करना है कैसे server यहां पर select करने और कैसे आपको exactly मेरे training program में entry मिलेगी free में वो सब आप लोग यहां पर enroll क करके देख सकते हूं यह सारे free lessons है आपको exact steps पता चल जाएंगे बहुत सारे लोग यहां पर इसे coupon code यह एंटर करते हैं link पर click करके नहीं जाते हैं तो वो सारे exact steps में यहां पर clear कर दी है आप अगर यहां पर exact steps follow करोगे आपको यह वाला training program free में मिल जाएगा जो की आप लोग चला भी जाता है तो भी हमारे पास cloud flare है और भी बहुत सारे तरीके ऐसे से लेने के वो सब मेने training program में अगें बता है migration की बात करों तो यहां पर आपको unlimited free migration देखने को मिलते हैं hostinger की तरफ से migration request करने के लिए यहां पर आपको simply request कर देनी है जहां पर भी आपकी website है कहां पर है क्या आपको migrate करना है wordpress से करना है cpanel से करना कोई और control पैना रहे कौन सी website के उपर है वो सारी यहां पर आप लोग details जाल देना उसके बार उनकी team से कोई personally आपकी website यहां पर आपकी hosting पर ट्रांसवर कर देगा for free technology की बात करों त इनका site builder कुछ खास अच्छा नहीं है हाला कि यह लोग आपको जायरो पे redirect कर देते हैं जायरो जो की hostinger का ही एक part है लेकिन आपको इसके लिए separately pay करना पड़ेगा तो अगर आपको site builder चाहिए तो होस्तिंगर की तरफ मच जाईए बेटर है कि आप डिरेक्ली जायरो से ही सस्ति क्यों है कैसे लोग survive कर रहें इतने साल से इस price point के ऊपर तो मैंने थोड़ा detail में में घुसा मैंने इसको अच्छे से analyze किया उसके बाद मैं जिस conclusion पर पहुंचा हो यह है कि यह लोग ना काफी collaborations भी करते रहते हैं साथ में जैसे इन्होंने recently path stack के साथ में collaborate किया था देन Optim Monster है WP Forms का plugin है यह pre-installed plugins है हाला कि आप लोग यह आप इसको deactivate कर सकते हो लेकिन जब भी कोई दूसरी company के साथ collaboration होता है तो वहां से भी पैसे आते हैं वहां से भी affiliate marketing होती है तो इस तरीके से भी hostinger यहाँ पर अपनी cost को recover करता है इससे पहले मैं इसकी कुछ प्रोज यह कॉ अच्छी है और unlimited migration से UPI payment का भी आपको support देखने को मिल जाता है Indian users के लिए अगर मैं इसके कुछ cons की बात करूं तो यहां पर आपको थोड़ा सा bloatware देखने को मिल सकता है जैसे कि मैंने बताया कि कुछ plugins यह लोग automatically install कर देते हैं हाला कि आप लोग यहां पर उसको deactivate कर सकते ह SSL सिफ एक ही available है support इनका अच्छा है लेकिन उसकी speed जादा अच्छी नहीं है कभी कबार एक गंटे तक लग जाता है reply आने में अब time यहां पर अच्छा है लेकिन थोड़ा बहुत यहां पर improvement किया जा सकता है so the big question is कि क्या Hostinger अच्छा option रहेगा 2021 में as a budget hosting provider तो मेरा answer आज भी yes है Hostinger एक अच्छा option है काफी जगह पे इन्होंने improve किया है पिछले साल से interface इनका काफी अच्छा हो गया तो फिर Hostinger एक काफी अच्छा option होगा यहां पर मैंने भी कुछ अपनी websites को Hostinger पर होस्ट करके रखा है और अगर अगर आपना budget बढ़ा सकते हो तो फिर Kemi Cloud और Fast Comet भी अच्छा option रहेगा So that's all for this one अगर आपको यह अच्छा लगाए तो आपना मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए कही लिंक से पर्चेस करके कोपन कोट इंटर करते हैं और ट्रेनिंग प्रोग्राम भी आपको फ्री में मिल जाएगा So that's all for this one and I will see you guys in the next one. Goodbye